So hi everyone, welcome back to my channel. आज के इसमें बात करेंगे कि आप flutterflow में Custom Navbar को कैसे क्रिएट कर सकते हो। और उससे पहले उन सभी लोगों को मैं thank you बोलना चाहूँगा जिन्होंने मेरे पिछले videos में कमेंट्स करके सजेशन दिए और मैंने उन लोगों के नाम भी लिख रखे हैं और उनमें से हैं पंकज देसले, हॉक सिस्टम, जॉ, Manoj Sharma, Malik Husnain, Rahul Pradeep Patil, thank you भाई मेरे को मेल पे सजेशन शेयर करने के लिए, Suresh Magar, Shweta, Flamingo, YouTube A K, Manish Khandagale, thank you so much मेरे भाइयों। आप लोगों के सजेशन मेरे को बहुत ही हेल्प करते हैं मेरे videos बनाने में और मैं ऑलरेडी उन टॉपिक्स पे काम कर रहा हूँ। वंस वो प्रिपेयर हो जाएंगे उसके बाद मैं वो videos को अपलोड करना स्टार्ट कर दूंगा। तो बढ़ते हैं आज के टॉपिक पे। तो देखो यार, आज के इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ कि आप Custom navigation bar अपने flutterflow app में कैसे बना सकते हो। लेकिन आप कहोगे भाई Custom navigation bar की नीड क्या है, तो ऑब्वियस सी बात है नीड होगी तभी आप चीजें बनाओगे। तो देखो नीड जब आपको पड़ेगी जब आपके एप्लीकेशन में बहुत सारे मल्टीपल पेजेस होंगे और आपको उसकी लिंकिंग करनी पड़ेगी। तो आप कहोगे भाई लिंकिंग करनी पड़ेगी तो मैं नैवबार क्यों नहीं यूज कर लूँ flutterflow का। ठीक है, आपकी बात भी ठीक है, आप वो यूज कर लोगे, लेकिन उस नैवबार को हम जब यूज करते हैं जब हमारे पास बहुत ही इंपॉर्टेंट पेजेस होते हैं, हम उनको शो कराने के लिए हम नीचे शो कराते हैं उस नैवबार को। लेकिन उन पेजेस का क्या जो हमारे एप्लीकेशन में है, जैसे सेटिंग्स का पेज हो गया, प्रोफाइल का पेज हो गया, लॉगिन लॉगआउट का पेज हो गया, और भी ऐसे पेजेस जो ऑल्दो उतने इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन आपको दिखाने हैं अपने एप्लीकेशन में, तो भाई उन पेजेस की लिंक आप कहाँ करोगे? तो उन पेजेस के लिए आपको Custom navigation bar बनाना पड़ेगा और उसमें हमारी हेल्प करेगा flutterflow का ही हमारा ड्रॉअर विजिट। अब ड्रॉअर विजिट हमसे कुछ बातें कहने की कोशिश कर रहा है, इनके डॉक्यूमेंटेशन पढ़ के देखते हैं अभी क्या क्या रहा है। तो the drawer widget use to provide navigation to the other pages. It opens up the from left side of the screen by swiping left to right, clicking on the menu icon in the app bar. It can be closed by clicking anywhere outside the drawer or swiping left to right. ठीक है, बहुत सारी इंग्लिश हो गई यार, हिंदी में समझ लेते हैं। ड्रॉअर आपको एक लेआउट प्रोवाइड करता है जिसमें आप अपने पेजेस की लिंकिंग या जो भी आपकी navigation bar की डिजाइनिंग है आप उसमें कर दो और वो लेफ्ट टू राइट या राइट टू लेफ्ट दो ड्रॉअर होते हैं वो खुलेंगे। ठीक है, इसको करके देखते हैं ज्यादा समझ में आएगा। ठीक है, मैं सिंपली जाता हूँ अपने प्रोजेक्ट में और यहाँ से एक ड्रॉअर को ले लेता हूँ। जैसे ड्रॉअर यहाँ पे लिखूंगा, मेरे पास दो ड्रॉअर है, एक होता है एंड ड्रॉअर, एक होता है ड्रॉअर, दोनों सेम है, बस खुलने का फर्क है। कुछ ड्रॉअर है, एक ड्रॉअर है जो खुलता है लेफ्ट टू राइट और एक ड्रॉअर है हमारा राइट टू लेफ्ट खुलता है। तो मैं सिंपली ड्रॉअर ले लेता हूँ, आप जो भी लेना चाहो ले सकते हो। जैसे ही मैंने लिया, अब मेरे को इसने एक लेआउट शो कर दिया। अब ये मुझसे कह रहा है कि भाई मेरा काम इतना ही था, ड्रॉअर का काम इतना ही होता है कि आपको लेआउट प्रोवाइड करेगा, ठीक है, लेकिन आपको जो डिजाइनिंग है आपको खुद करनी पड़ेगी। तो ठीक है भाई, हमने कहा ठीक है। तो मैं सिंपली क्या करता हूँ, डिजाइनिंग देने के लिए मैं सिंपली यहाँ पे एक कॉलम ले लेता हूँ और मैं एक रो लेता हूँ। मेरे को सबसे पहले एक प्रोफाइल इमेज चाहिए और उसके बाद मेरे को अपने फर्म का जो भी नेम है वो दिखाना है। सिंपली मैं इसको इसमें एक रो ले लेता हूँ और इस रो में मैं पैडिंग दूंगा टॉप से अराउंड फिफ्टी पिक्सल। क्यों? क्योंकि ये नॉच है, वो मेरे को नॉच हाइड करनी है। और यहाँ पर सिंपली इसको राइट लेफ्ट से पैडिंग देता हूँ सिक्सटीन पिक्सल और राइट से भी सिक्सटीन पिक्सल। मैं सिंपली इसमें एक इमेज और एक टेक्स्ट लेना चाहूँगा। मैं सिंपली दो कॉलम लेता हूँ और मैं एक में शो करना चाहूँगा सर्कल इमेज, जिसमें मेरे यूज़र की इमेज होगी और मैं इसका डायमीटर रखता हूँ अराउंड फोर्टी फोर्टी और मैं इसकी रो को अलाइनमेंट दे देता हूँ स्पेस बिटवीन। और यहाँ पे मैं एक टेक्स्ट लूँगा, ठीक है। इमेज नहीं आ रही तो हम इमेज ले आते हैं सर्च करके। मैं सिंपली यूज़र इमेज करता हूँ और यहाँ पे कोई भी आप इमेज ले सकते हो। मैं इसको कॉपी करता हूँ और यहाँ पे आप पाथ दो उस इमेज का। मैंने यहाँ पे दिया और मैंने उस यूज़र का इमेज पेस्ट कर दिया, ठीक है। अब मैं थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ जिससे आप लोगों को भी दिखता रहेगा। मैंने यहाँ पे ले लिया और यहाँ पे मैं टेक्स्ट लूँगा क्योंकि मेरे को अपने फर्म का नेम दिखाना है, तो मैं सिंपली यहाँ पे लेता हूँ और यहाँ पे मैं ले लेता हूँ decent rahul, या आप ले लो flutterflow navbar, ठीक है। अब उसके नीचे मैं एक और टेक्स्ट दिखाना चाहूँगा, इसी को डुप्लीकेट कर देता हूँ मैं, जिसकी फॉन्ट साइज मैं अराउंड रखूँगा टेन पिक्सल, इसको नीचे कर देता हूँ, ठीक है। और इसकी अलाइनमेंट थोड़ी सी मैं लेफ्ट कर देता हूँ। अब इसमें आप जो भी कुछ और दिखाना चाहते हो दिखा सकते हो। मैं इसमें फुल नेम दे देता हूँ flutterflow tutorial. आप यहाँ पे कुछ भी दिखा सकते हो, मैं डमी पर्पज़ के लिए यूज़ कर रहा हूँ इसको, ठीक है। और आपने सिंपली यहाँ पे कर लिया। अब देखो, अब मेरे को नीचे मेरे को पेजेस के लिंकिंग के लिए navigation bar बनाना है, तो सिंपली मैं इस रो को क्लोज करता हूँ और मैं एक और रो लेता हूँ और मैं इसको भी लेफ्ट और राइट से पैडिंग दूंगा और राइट से भी पैडिंग दूंगा सिक्सटीन, और मैं इसको टॉप से, टॉप से नहीं दूंगा, मैं हर रो को नीचे में नीचे से दूंगा अपनी पैडिंग, तो मैं टेन दे दूँ यहाँ पे और इस रो में भी मैं बॉटम से टेन देता हूँ, ठीक है। अब मैं चाहता हूँ इसमें navigation bar बनाना अपना, तो मैं सिंपली क्या करूँगा, इस रो में लेता हूँ मैं एक आइकन और एक टेक्स्ट। मैं लेता हूँ टेक्स्ट और यहाँ पे मैं इनको थोड़ी सी ऐसे आइकन की मैं साइज कम करूँगा अराउंड ट्वेंटी पिक्सल। मैं चेंज करूँगा इसमें, पहले कहता हूँ यहाँ पर्सन, मेरे को पर्सन की इमेज चाहिए, मैंने ले ली और मैं थोड़ा सा इसको जूम आउट कर देता हूँ, ठीक है। और मैं इसको यहाँ पे दे देता हूँ प्रोफाइल, ठीक है। अब इसको थोड़ा सा आप डिज़ाइन दे सकते हो, आपको जैसा मन डिज़ाइन दे सकते हो। मैं इसको रैप कर रहा हूँ एक कंटेनर में और मैं इस रो की पैडिंग इस कंटेनर में दे देता हूँ और इसकी विड्थ मैं हंड्रेड परसेंट कर देता हूँ। देखो कस्टमाइज आप अपने हिसाब से भी कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें। और मैं इसकी हाइट ज़ीरो कर देता हूँ और इसको अकॉर्डिंग अब इसके अकॉर्डिंग मैं देना चाहूँगा। थोड़ी सी मैं इसकी पैडिंग दे देता हूँ लेफ्ट से और थोड़ा सा मैं ऊपर से इसको पैडिंग दूँगा अराउंड ट्वेंटी पिक्सल। मैं चाहता हूँ एक डिवाइडर भी आ जाए भाई, एक लाइन आ जाए, तो मैं यहाँ पर एक डिवाइडर भी दूंगा और मैं इसको डालूंगा ऊपर इसके। मैंने जैसे ही इस पर क्लिक किया और इसको डालूंगा मैं इसके नीचे, जिससे एक लाइन आ जाएगी सेपरेशन के लिए। आपको लाइन दिख रही है मेरे को नहीं पता, मैं एक बार वन इसकी हाइट देता हूँ। I hope अब आपको दिख रही होगी कि नहीं। थोड़ा सा इसको जूम करता हूँ और इसकी हाइट मैं करता हूँ वन और इसका कलर मैं ब्लैक कर देता हूँ, इसलिए आपको दिख नहीं होगी। मैंने जैसे इसको ब्लैक करूँगा अब ये दिखने स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। थोड़े से इसकी पैडिंग मैं कम करता हूँ। तो देखो यार, कस्टमाइजेशन आप अपने हिसाब से भी कर सकते हो। मेरा काम है आपको एक ओवरव्यू देना कि भाई काम ये चीज़ें करती कैसे हैं। मैं इसको टॉप से भी देता हूँ टेन पिक्सल और मैंने इसको किया प्रोफाइल, और मैं चाहता हूँ इसमें एक और बॉक्स मैं लेता हूँ और यहाँ पे मैं इसको बॉक्स शेडो दे देता हूँ। और मैं चाहता हूँ इस आइकन को मैं लास्ट में रखूँ, नीचे से कर देता हूँ और इनको मैं सेपरेट स्पेस बिटवीन कर देता हूँ, ठीक है, जिससे थोड़ा सा ठीक लगने लगेगा। और मैं इसको करता हूँ कंटेनर में विथ थोड़ी सी पैडिंग मैं देना चाहूँगा, तो मैंने इस रो में हल्की सी padding ten pixel around eight pixel में पैडिंग दे देता हूँ, ठीक है। अब देखो अभी थोड़ा सा ठीक लग रहा है और मैं कंटेनर में थोड़ा सा बॉर्डर रेडियस भी दे देता हूँ अराउंड एट पिक्सल, और इसका आप बैकग्राउंड कलर भी चेंज कर सकते हो अकॉर्डिंग टू your needs. देखो आपने एक लिंकिंग बना ली और सिंपली आप इसी को कॉपी करोगे। मैं कंट्रोल डी से कॉपी किया, एक और बार मैं कॉपी करता हूँ, एक और बार मैं कॉपी करूँगा और मैं इसका नाम चेंज करता हूँ। मैं इसको रख देता हूँ सेटिंग्स, मैं इसका नाम रख देता हूँ, कुछ भी रख सकते हो आप। प्रोफाइल रख दिया मैंने, सेटिंग्स रख दिया और यहाँ पे अबाउट रख देता हूँ मैं, यहाँ पे कॉन्टैक्ट रख देता हूँ, तो आप कुछ भी रख सकते हो, ठीक है। मैंने इसको थोड़ा सा छोटा किया और मैं इसको जूम आउट कर देता हूँ, ठीक है। मैं इनके आइकन भी चेंज करता हूँ, सेटिंग्स मैं लिखा और इसी आइकन यूज़ कर लेता हूँ। अबाउट में मैं अबाउट यूज़ कर सकता हूँ, या अबाउट के लिए मैं पर्सन की इमेज लेता हूँ दूसरी कोई, मैंने ये चूज़ कर लिया और इस कॉन्टैक्ट के लिए मैं कोई दूसरी इमेज, दूसरी आइकन यूज़ कर सकता हूँ, ठीक है। मैं देखता हूँ यहाँ पे कॉन्टैक्ट और मैं यहाँ पे कॉल का ले लेता हूँ। तो देखो आइकन मैं कोई भी चूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। मैंने ये लिंकिंग कर दी। मैं थोड़ी सी पैडिंग इसमें कम देना चाहूँगा क्योंकि मेरे को बहुत ज़्यादा गैप लग रहा है, तो मैं टॉप एंड बॉटम से अराउंड फाइव पिक्सल ही देना चाहूँगा और टॉप से भी फाइव पिक्सल देना चाहूँगा। और इसी को मैं कॉपी करूँगा और बाकी सब में पेस्ट कर दूँगा। मैं इसमें मैंने गया, पेस्ट किया मैंने, अराउंड फाइव पिक्सल, और इसमें मैंने फाइव पिक्सल दे दिया, ठीक है। और इसको भी मैं क्लिक करता हूँ और इसमें भी मैं फाइव पिक्सल दे देता हूँ, ठीक है। अब मेरे ये चार लिंकिंग हो गए हैं। अब सिंपली मैं क्या करना चाहूँगा, अब मैं एक बटन बनाना चाहूँगा जिसमें लॉग आउट का ही बटन हो, आप बना सकते हो। मैंने सिंपली यहाँ पे क्लिक किया और एक बटन मैंने ले लिया, जिस बटन की मैं विथ हंड्रेड परसेंट कर देता हूँ, मैंने हंड्रेड परसेंट कर दी। और इसमें मैं पैडिंग देना तो चाहता हूँ लेफ्ट और राइट दोनों से, मैंने सिक्सटीन किया और इसको भी मैं सिक्सटीन करता हूँ। और टॉप से around five as it is जो मैंने ऊपर रोज़ में दिया है और यहाँ पे भी दे दिया। आप इसको कुछ भी नाम रख सकते हो, मैंने यहाँ पे रख करा लॉग लॉग आउट, ठीक है, और कलर एज it is आप रख सकते हो, ठीक है। अब देखो ये मेरा एक नया बार है, ऑल ये उतना अच्छा नहीं लग रहा है, ठीक है, मैं अग्री हूँ इससे, लेकिन एटलीस्ट आप लोग कॉन्सेप्ट समझ पाओ, ठीक है। अब देखो मेरे पास लॉग आउट बन गया है, अब मेरे पास navigation bar बन चुका है। अब बात आती है कि ठीक है भाई navigation bar बन गया, लेकिन मैं इस चीज़ को ट्रिगर कैसे करूंगा, इस चीज़ को मैं ओपन कैसे करूंगा, ठीक है। मैं सबसे पहले इसको टेस्टिंग मोड में ओपन करता हूँ। मैं जैसे ही टेस्टिंग मोड पे क्लिक करूंगा ये टेस्टिंग मोड हमारे ओपन करके दे देगा। ये थोड़ा सा टाइम लेता है, तो इस पार्ट को करते हैं हम स्किप। तो देखो यार हम आ चुके अपने टेस्टिंग मोड पे और हमें हमारा navigation bar शो नहीं हो रहा है। और ये इसलिए शो नहीं हो रहा क्योंकि ड्रॉअर विजिट जो है flutterflow में वो बाय डिफॉल्ट हाइड रहता है और उसको शो कराने के लिए हमें एक्शन ट्रिगर करवाना पड़ता है। और वो एक्शन आप किसी भी बटन या किसी भी आइकन पर ट्रिगर करवा सकते हो। और इस चीज़ को करने के लिए हम सिंपली क्या करेंगे, एक अपने flutterflow एप्लीकेशन में आप या तो सिंपली मैं नैव बार बना लेता हूँ। यहाँ से मैंने यहाँ पे नैव बार बनाया और इस नैव बार में मैं बाकी की चीज़ें डिलीट करता हूँ। मैंने इसको हटाया और इसी में मैं आइकन ले लेता हूँ। मैंने इसमें हटाया और एक आइकन ले लेता हूँ। मैंने यहाँ पे एक आइकन लिया, मैंने सिंपली नैव बार ही ले लिया इनका और इस आइकन की पोजीशनिंग कर देता हूँ राइट में। मैं रो पे क्लिक करता हूँ सिंपली और इसकी मैं करता हूँ पोजीशनिंग राइट में। और मैं इस नैव बार की थोड़ी हाइट कम कर देता हूँ, इसकी थोड़ी हाइट ज़्यादा है, मैं इसको करता हूँ फिफ्टी पिक्सल। और मैं इसमें थोड़ी सी पैडिंग देता हूँ। मैं सबसे पहले इसको क्लोज कर देता हूँ और मैं रो पे जाके इसमें थोड़ी सी पैडिंग दूंगा सिक्सटीन पिक्सल की और इसमें भी सिक्सटीन पिक्सल के, ठीक है। देखो सिक्सटीन पिक्सल मैंडेटरी नहीं है, लेकिन आप दोगे तो ये स्पेस प्रॉपर लेगा। और मैं इस आइकन को चेंज कर देता हूँ हैमबर्गर आइकन, हैमबर्गर हैमबर्गर अगर आएगा इसमें आइकन होगा तो मिल जाएगा। और या तो मैं लिखता हूँ मेन्यू, मैं ठीक है मेरे को आइकन मिल गया और मैं इसका कलर जो है वाइट करता हूँ, ठीक है। तो हमारे पास आइकन आ चुका है, लेकिन आइकन तो आ गया, लेकिन इस पर एक्शन ट्रिगर करना पड़ेगा कि भाई मैं इस पर क्लिक करूँ तो मेरा नैव बार ओपन हो और क्लोज हो। मैं सिंपली इस आइकन पे क्लिक करता हूँ और मैं जाता हूँ अपने एक्शन में और यहाँ पे बोलता हूँ भाई मेरे को एक्शन लगाना है, क्यों? क्योंकि मेरे को नैव बार ओपन करना है। तो मैंने ऐड एक्शन किया और यहाँ पे मैं करता हूँ ड्रॉर्स। अब यहाँ पे देखो दो ऑप्शन है, एक ड्रॉअर का और एक आता है क्लोज ड्रॉअर एंड पॉपअप। मैं सिंपली ड्रॉअर पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे क्योंकि हमने ड्रॉअर में बनाया है तो मैंने ड्रॉअर चूज किया और यहाँ पे बोला कि भाई एक्शन तो लगाऊंगा लेकिन किसके लिए लगाना है, मैंने कहा भाई ओपन ड्रॉअर, मतलब मेरे को ओपन करना है। अगर आपको क्लोज करना होता तो आप क्लोज ड्रॉअर चूज करते, बट मैंने यहाँ पे क्या किया है, ओपन ड्रॉअर चूज किया और उसको कर दिया क्लोज। अब मैं जाता हूँ अपने टेस्टिंग मोड पे और इसको एक बार रिलोड करता हूँ और देखता हूँ जो हमने अभी आइकन्स वगैरह लगाए हैं वो आए भी हैं कि नहीं, और हमारा जो भी हमने एक्शन लगाया वो काम भी कर रहा है कि नहीं। मैं सिंपली इसको करता हूँ इंस्टेंट रिलोड। देखो यार ये रिलोड हो चुका है और चलते इसको एक बार टेस्ट करते हैं। तो मैं सिंपली इस पर क्लिक करता हूँ, हमारा navigation bar ओपन हो चुका है। अगर मैं इस navigation bar के बाहर क्लिक करता हूँ तो ये बंद भी हो जाएगा। ये बाहर क्लिक करने में बंद इसलिए हो गया क्योंकि flutterflow ड्रॉअर का बाय डिफॉल्ट नेचर ही ऐसा होता है, ठीक है। अब आप चाहो तो आप इस पर सिंपली जैसे प्रोफाइल पे क्लिक करोगे और इस पर नेविगेट करके अपने पेज की लिंकिंग कर सकते हो, ठीक। तो I hope आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा। तो आज के लिए इतना ही, thanks for watching.
Why we lose.